आज शाम को पाँच बजे राजभवन में उत्तर प्रदेश की योगी सरकार का मंत्रिमंडल विस्तार होगा। तीन से चार नाम चर्चा में हैं, जिनमें एक नाम सबसे प्रमुख है ओम प्रकाश राजभर का। आज बिल्कुल गमछा बिल्कुल पीला पीला चमक रहा अलग से। तैयारी है पूरी?
हमारा पीला गमछा, पीला कुर्ता, पीला जैकेट हमेशा पूरे प्रदेश नहीं पूरे देश में चर्चा में रहता है। हम ऐसे ही पहन के घूमते हैं, एक अलग अपना पहचान बना करके कहीं दूर से भी कोई देखे तो समझ जाए कि राजभर जी आ रहे हैं।
लंबा इंतजार हुआ राजभर जी, अगस्त से लेकर के तमाम तारीखें हुई, कई तिथियां निकाली गई, आज का दिन मुकर्रर हुआ है। क्या आज के दिन की फील है आपके अंदर?
देखिए, हमको कोई फील नहीं है और हमारे लिए देखिए मंत्री पद मायने नहीं है। हमारे लिए गरीबों की सेवा, वंचित शोषितों को जगाना, उनको अधिकार शिक्षा के प्रति, रोजगार के प्रति, स्वास्थ्य के प्रति, नौकरी के प्रति उनको जागृत करना कि आप जागो। बहुत सी ऐसी जातियां हैं, जैसे हम बताते हैं नाई, गोंड, पाल, प्रजापति, बिंद, केवट, मल्ला, राजभर, चौहान, आर्य, कर्क, बंसी, बंजारा, बहलिया, खंगार, जुल्हा, दुनिया, अंसारी, साईं, दर्जी, फकीर, तमाम ऐसी जातियां हैं जो राजनीति तो छोड़ दीजिए, शिक्षा से भी दूर हैं, स्वास्थ्य से भी वो सरकार की जो योजनाएं हैं नहीं मिल पाती हैं, वो पहुंच नहीं पाते हैं, बाकी प्राइवेट में चले जाते हैं। तो उनको जगाना, उनको न्याय दिलाना, उनके लिए लड़ना हमारा पहली प्राथमिकता होती है।
लोकसभा चुनाव सर पर है, ऐसे में आपका मंत्री बनना भाजपा के लिए और आपके लिए कितना मुफीद और कितना फायदेमंद साबित?
देखिए, वो तो 18 जुलाई 2023 को ही ये तय हो गया कि पूर्वांचल में जो सीटें bjp हारी थी उसी दिन तय हो गया कि वो हम जीत जाएंगे। दूसरी बात ये तय हो गया कि सभी लोग जानते हैं कि पूर्वांचल की 28 लोकसभा सीटें और उत्तर प्रदेश के पश्चिम मध्या मध्यांचल से लेकर पश्चिमांचल तक, चाहे वो अलीगढ़ का इलाका हो, चाहे सहारनपुर मंडल का हो, चाहे आगरा मंडल हो, चाहे अलीगढ़ हो, चाहे बरेली हो, उत्तर प्रदेश के अठारहों मंडल में हमने ये कुव्वत पैदा की है कि पूर्वांचल में अगर हम एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख वोट दिलाने की हैसियत है लोकसभा में, तो पश्चिम में भी हम दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, पंद्रह हज़ार वोट दिलाने की हैसियत पैदा कर लिए हैं।
कितने और साथी आज आपके साथ शपथ लेंगे?
ये सही जानकारी तो नहीं है।
अरे कुछ अनुमान बता दीजिए, बड़ा गणितज्ञ हैं आप।
को तो ले आए हैं खींच के जो है सपा से इधर।
दारा सिंह चौहान।
हाँ, तो उनको तो उम्मीद है कि उनको हो जाना चाहिए। और rld से भी बात तय हो गई, rld से भी अब नेतृत्व का काम है जिसको तय करें तो उधर से है, और भाजपा नेतृत्व अपना अपने तरफ से जिसको तय किया हो।
चलिए, बहुत शुभकामनाएं आपको। ओम प्रकाश राजभर हैं जो बता रहे हैं कि अपने साथी दारा सिंह को मंत्री बनवाएंगे और साथ ही साथ rld कोटे से भी एक मंत्री का बनना तय है। कैमरामैन प्रेम सिंह के साथ संजय त्रिपाठी, ABP NEWS, लखनऊ।